Makeover family salon, hair service for girls and boys, bleach, hair, do styling, makeup, wax for body and face, facial, cleanup. पता सिविल लाइन चौराहा, यूनियन बैंक, सागर।
कोरोना आपदा से निपटने शासन प्रशासन पूरी मुस्तैदी से काम कर रहा है, लेकिन इस भयंकर बीमारी के आने के बाद भी आज भी कुछ अस्पताल ऐसे हैं जो बिना डॉक्टर के ही संचालित किए जा रहे हैं और लोगों को मजबूरी में दूर दूर इलाज के लिए जाना पड़ रहा है। ऐसा ही मामला उस समय सामने आया जब नरयावली विधायक प्रदीप लारिया जड़ुआखेड़ा अस्पताल की व्यवस्थाओं का जायजा लेने पहुंचे। उन्होंने बताया कि जड़ुआखेड़ा एक बड़ा सेंटर है जहां पर डॉक्टर की कमी है। वह C M H O से बात कर पंद्रह अप्रैल के बाद इसे पूरा करवाने की कोशिश करेंगे। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि वह अभी C M H O से वैकल्पिक व्यवस्था बनाए जाने की बात रखेंगे। मीडिया से चर्चा करते हुए उन्होंने जनता से घरों में रहने की अपील की है।
जी, आज यहाँ पर जरुआ खेड़ा में आया था। यहाँ पर जनधन के खाते, मास्क और सैनिटाइज़र ये सब व्यवस्था जरुआ खेड़ा के लिए की है। और यहाँ पर जो हमारा अस्पताल है इसके भी यहाँ पर मैंने जानकारी ली है और यहाँ पर जो डॉक्टर की कमी सामने आई है तो मैं आज ही सी एम एच ओ से बात करूँगा कि जरुआ खेड़ा बड़ा सेंटर है, इसमें डॉक्टर की व्यवस्था की जाए। और मैं समझता हूँ पंद्रह तारीख के बाद यहाँ परमानेंट डॉक्टर की व्यवस्था करने का हम प्रयास करेंगे और अभी कोई व्यवस्था हो जाए इसके लिए सी एम एच ओ से बात करेंगे। कुल मिलाकर आपके चैनल के माध्यम से, आप सबके माध्यम से मैं सभी से ये आग्रह करता हूँ कि मध्य प्रदेश और केंद्र की सरकार के जो समय समय पर निर्देश मिलते हैं, लॉकडाउन का और सोशल डिस्टेंस का पालन करें, जिससे कोरोना जैसी बीमारी महामारी से हम लोग बच सकें। मैं समझता हूँ ये आह्वान लगातार हमारे प्रधानमंत्री जी और मुख्यमंत्री जी करते आ रहे हैं और मैं भी आ, आपके माध्यम से ये आह्वान हमारे विधानसभा क्षेत्र की जनता से करना चाहूँगा।
जड़ुआखेड़ा से Manoj Rai, Sagar T V news.
Makeover family salon, hair service for girls and boys, bleach, hair, do styling, makeup, wax for body and face, facial, cleanup. पता सिविल लाइन चौराहा, यूनियन बैंक, सागर।